Hello student, welcome to back my YouTube channel dk life study में आपका स्वागत है। तो चलिए आज हम लोग 12th क्लास का हिंदी का लेखक और उसकी रचना, जन्म, जन्म स्थान और मृत्यु को देख एक ही वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड, और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि देख सकते हैं पल पल की अपडेट यहाँ से आपको मिलती रहेगी। तो चलिए आज हम लोग देख सकते हैं फ्रेंड, जो बातचीत है, देख सकते हैं कि पाठ और उसके जो लेखक हैं और उसके जो प्रकार हैं, यानी बातचीत क्या है, निबंध है या फिर भाषण है। देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ही वीडियो में जन्म, जन्म स्थान और मृत्यु, यहाँ से आपको बिल्कुल 10 नंबर का यहाँ पे एग्जाम में पूछा गया प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, इसी में से आपको पूछा जाएगा। तो चलिए देख सकते हैं पहला जो क्वेश्चन है, पहला है बातचीत। बातचीत है और बातचीत के जो लेखक है बालकृष्ण भट्ट जी हैं। कौन है? बालकृष्ण भट्ट। और बातचीत जो लिखा हुआ है, जो यह एक निबंध है। क्या है फ्रेंड? यह एक निबंध है। चलिए दूसरा, दूसरा देखेंगे, उसने कहा था। उसने कहा था जिसका लेखक है चंद्रधर शर्मा गुलेरी। उसने कहा था जिसका लेखक है चंद्रधर शर्मा गुलेरी, और यह कहानी है। यह क्या है फ्रेंड? तो यह एक कहानी है। नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन देखेंगे, संपूर्ण क्रांति। संपूर्ण क्रांति जिसका लेखक है जयप्रकाश नारायण। संपूर्ण क्रांति के लेखक कौन है? जयप्रकाश नारायण। और यह एक भाषण है। जयप्रकाश नारायण के द्वारा जो संपूर्ण क्रांति लिखा गया है फ्रेंड, यह एक भाषण है। नेक्स्ट नंबर जो चौथा देखेंगे, अर्धनारीश्वर। देख सकते हैं अर्धनारीश्वर जिसका लेखक है रामधारी सिंह दिनकर। अर्धनारीश्वर के लेखक कौन है? रामधारी सिंह दिनकर। और यह एक निबंध है। यह क्या है फ्रेंड? तो यह एक निबंध है। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, रोज। पांचवा नंबर जो चैप्टर है, जो रोज, रोज है, रोज जो कहानी है जिसका लेखक है सच्चिदानंद हीरानंद वत्स्यायन अज्ञेय। और रोज है जो क्या है फ्रेंड? तो यह एक कहानी है। रोज क्या है? यह एक कहानी है। नेक्स्ट नंबर छठा में देखेंगे, एक लेख और एक पत्र। एक लेख और एक पत्र, इसका लेखक है भगत सिंह। एक लेख और एक पत्र का जो लेखक है वह भगत सिंह है। भगत सिंह क्या लिखा था? स्मरण देख सकते हैं अस, जो संस्मरण यानी अपने बारे में आत्मकथा लिखे थे, जो पत्र लिखे थे, संस्मरण। देख सकते हैं सतवां नंबर जो क्वेश्चन है, ओ सदा नीरा, ओ सदा नीरा का जो लेखक है जगदीश चंद्र माथुर जी हैं। कौन है? जगदीश चंद्र माथुर जी है। ओ सदा नीरा है, यह एक यात्रा वृत्तांत है। यह एक क्या है फ्रेंड? तो यह एक यात्रा वृत्तांत है। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं फ्रेंड, आठवां नंबर है सिपाही की माँ, सिपाही की माँ, तो इसका लेखक है मोहन राकेश। सिपाही की माँ के लेखक है मोहन राकेश और यह एक एकांकी है। क्या है? यह एकांकी लिखा गया है। नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है, प्रगति और समाज। देख सकते हैं प्रगति और समाज, जिसका लेखक है नामवर सिंह। क्या है? नामवर सिंह। और प्रगति और समाज जो लिखा हुआ है यह एक निबंध है। क्या है? यह एक निबंध है। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन है जूठन। देख सकते हैं जूठन, जूठन का लेखक है ओम प्रकाश वाल्मीकि। जूठन का लेखक कौन है? ओम प्रकाश वाल्मीकि। और जूठन है फ्रेंड जो आत्मकथा है। जूठन क्या है? जूठन एक आत्मकथा है। ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है, हंसते हुए मेरा अकेलापन, हंसते हुए मेरा अकेलापन, इसका लेखक है मलियज। कौन है? इसका लेखक है मलियज। और यह क्या लिखे थे? तो हंसते हुए अकेलापन है जो यह एक डायरी है। क्या है? यह एक डायरी है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है बारह नंबर में तिरिछ। देख सकते हैं तिरिछ, तिरिछ का जो लेखक है वह उदय प्रकाश है। तिरिछ का लेखक कौन है? उदय प्रकाश है। और तिरिछ एक कहानी है। तिरिछ क्या है फ्रेंड? तो तिरिछ एक कहानी है। देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तेरह नंबर चैप्टर है शिक्षा। शिक्षा के लेखक है जे कृष्णमूर्ति। शिक्षा के लेखक है जे कृष्ण मूर्ति और यह एक शिक्षा शास्त्र है। क्या है? यह एक शिक्षा शास्त्र है। तो चलिए अब हम लोग लेखक का जन्म, जन्म स्थान और देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे देखने वाले हैं कि लेखक जो पहला है बालकृष्ण भट्ट। तो बालकृष्ण भट्ट जी का जो जन्म हुआ था फ्रेंड देख सकते हैं बालकृष्ण भट्ट का जन्म 23 जून 1844 को हुआ था। बालकृष्ण भट्ट का जन्म 23 जून 1844 को हुआ था और इनका जन्म स्थान देख सकते हैं इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनका जन्म स्थान इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ था। दूसरा नंबर जो है दूसरा नंबर है चंद्रधर शर्मा गुलेरी। तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म 7 जुलाई अठारह सौ तिरासी को हुआ था। कब हुआ था? 7 जुलाई अठारह सौ तिरासी को हुआ था। जयपुर के राजस्थान में हुआ था। कहाँ हुआ था फ्रेंड? जयपुर के राजस्थान में हुआ था। तीसरा नंबर में जयप्रकाश नारायण। तो जयप्रकाश नारायण जी का जन्म 11 अक्टूबर 1902 को हुआ था। कब हुआ था? 11 अक्टूबर 1902 को हुआ था। कहाँ? सिताब दियारा बिहार में हुआ था। सिताब दियारा बिहार में हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है रामधारी सिंह दिनकर। देख सकते हैं चौथा में है रामधारी सिंह दिनकर जी। तो दिनकर का जन्म 23 सितंबर 1908 को हुआ था। 23 सितंबर 1908 को कहाँ? सिमरिया बेगूसराय बिहार में हुआ था। कहाँ हुआ था फ्रेंड? सिमरिया बेगूसराय बिहार में हुआ था। पांचवा नंबर है सच्चिदानंद हीरानंद वत्स्यायन अज्ञेय। अज्ञेय का जन्म 7 मार्च 1911 को हुआ था। 7 मार्च 1911 को हुआ था। कुशीनगर उत्तर प्रदेश, कुशीनगर के उत्तर प्रदेश में हुआ था। नेक्स्ट जो छठा नंबर है भगत सिंह। भगत सिंह, भगत सिंह का जन्म 28 सितंबर 1907 को हुआ था। 28 सितंबर 1907 को हुआ था। बंगाचक जो अभी पाकिस्तान में स्थित है, बंगाचक जो कि अभी पाकिस्तान में स्थित है। चलिए सतवां नंबर हम लोग देखेंगे। देख सकते हैं सतवां नंबर में, देख सकते हैं सतवां नंबर है जगदीश चंद्र माथुर। तो जगदीश चंद्र माथुर का जन्म 16 जुलाई 1917 को हुआ था। कब हुआ था? 16 जुलाई 1917 को शाहजपुर उत्तर प्रदेश में हुआ था। शाहजपुर के, शाहजपुर के उत्तर प्रदेश में हुआ था जगदीश चंद्र माथुर जी का जन्म। मोहन राकेश, देख सकते हैं मोहन राकेश, तो यह इनका जन्म हुआ था 8 जनवरी 1925 को। मोहन राकेश का जन्म 8 जनवरी 1925 को हुआ था। अमृतसर के पंजाब में हुआ था। कहाँ हुआ था फ्रेंड? अमृतसर के पंजाब में हुआ था। चलिए नौवां नंबर प्रश्न को देखेंगे। नामवर सिंह, देख सकते हैं नामवर सिंह, तो नामवर सिंह जी का जन्म हुआ था 28 जुलाई 1927 को। 28 जुलाई 1927 को हुआ था। वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ था। कहाँ? वाराणसी के उत्तर प्रदेश में हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है ओम प्रकाश वाल्मीकि। तो ओम प्रकाश वाल्मीकि जी का जन्म 30 जून 1950 को हुआ था। कब हुआ था? 30 जून 1950 को हुआ था। मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश में। कहाँ हुआ था? मुजफ्फरनगर के उत्तर प्रदेश में हुआ था। मलियज, देख सकते हैं मलियज है।
देख सकते हैं फ्रेंड मलियज, तो देख सकते हैं मलियज का जो जन्म हुआ था वह 1935 में हुआ था। मलियज का जन्म 1935 में हुआ था, आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में हुआ था। कहाँ हुआ था फ्रेंड? आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में हुआ था। चलिए दूसरा देख सकते हैं 12 नंबर है उदय प्रकाश। तो उदय प्रकाश का जन्म 1 जून उन्नीस सौ बावन को हुआ था सीतापुर मध्य प्रदेश में। कहाँ? सीतापुर मध्य प्रदेश में हुआ था 1 जून उन्नीस सौ बावन। देख सकते हैं उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। किनका? उदय प्रकाश जी का। नेक्स्ट है जे कृष्णमूर्ति। तो जे कृष्णमूर्ति का जन्म 12 मई अठारह सौ पंचानवे को हुआ था। कब हुआ था? 12 मई अठारह सौ पंचानवे को चित्तूर आंध्र प्रदेश में हुआ था। कहाँ हुआ था? चित्तूर आंध्र प्रदेश में हुआ था। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड तेरह चैप्टर का ये जो कहानी का था उसका यहाँ पे देख सकते हैं तेरह चैप्टर जे कृष्णमूर्ति। अब उसके बाद हम लोग काव्य खंड को देखने वाले हैं। देख सकते हैं फ्रेंड काव्य खंड एक ही वीडियो में आपको मिलने वाला है, बिल्कुल कहानी और काव्य खंड दोनों का यहाँ पे एक ही वीडियो में यहाँ पे देख सकते हैं मिलने वाला है। जन्म, जन्म स्थान और कवि के जो नाम है और कविता देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए फ्रेंड, और चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि पल पल की अपडेट यहाँ से आपको मिलती रहेगी। तो चलिए सबसे पहला जो चैप्टर है करबक, देख सकते हैं करबक। तो करबक के जो लेखक हैं वह मलिक मोहम्मद जैसी हैं। कौन है? मलिक मोहम्मद जैसी। जैसी का जन्म चौदह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। चौदह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था, जायस उत्तर प्रदेश में हुआ था। कहाँ? जायस के उत्तर प्रदेश में हुआ था। दूसरा जो है देख सकते हैं दूसरा चैप्टर को हम लोग देखेंगे। दूसरा चैप्टर में पद है। पद का जो लेखक है वह सूरदास जी हैं। सूरदास का जन्म 1478 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था फ्रेंड? 1478 ईस्वी में हुआ था सूरदास जी का जन्म। देख सकते हैं सूरदास जी का जन्म 1478 ईस्वी में सीही के दिल्ली में हुआ था। कहाँ? सीही के दिल्ली में हुआ था। तीसरा नंबर है देख सकते हैं पद। तीसरा नंबर है जो पद, पद के लेखक हैं तुलसीदास। तुलसीदास का जन्म 1543 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 1543 ईस्वी में राजापुर उत्तर प्रदेश में। कहाँ? राजापुर उत्तर प्रदेश में हुआ था।
नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है देख सकते हैं, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है चौथा नंबर देखेंगे छापे। देख सकते हैं छापे हो जाएगा फ्रेंड। तो छापे का लेखक है नभा दास जी हैं। कौन है? नभा दास जी हैं। और नभा दास जी का जन्म 1570 ईस्वी में हुआ था। कहाँ? शैशव दक्षिण भारत में हुआ था। शैशव के दक्षिण भारत में हुआ था जन्म। देख सकते हैं। उसके बाद पचमा में है कवित। कवित का लेखक कौन है फ्रेंड? तो कवित का लेखक है भूषण। कवित का लेखक कौन है? भूषण। भूषण का जन्म 1613 ईस्वी में हुआ था। सोलह, देख सकते हैं भूषण का जन्म 1613 ईस्वी में तिकवा उत्तर प्रदेश में हुआ था। कहाँ? तिकवा के उत्तर प्रदेश में हुआ था भूषण का जन्म। उसके बाद छठा नंबर में है तुमुल कोलाह कलहल। तुमुल कोलाह कलहल जिनका लेखक है जयशंकर प्रसाद। कौन है? जयशंकर प्रसाद है। और जयशंकर प्रसाद का जन्म अठारह सौ नवासी में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ नवासी में वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ था। कहाँ? वाराणसी के उत्तर प्रदेश में हुआ था। उसके बाद पुत्र वियोग देखेंगे। पुत्र वियोग, पुत्र वियोग के लेखक हैं सुभद्रा कुमारी चौहान। सुभद्रा कुमारी चौहान। सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म 1904 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था फ्रेंड? 1904 ईस्वी में हुआ था। और इनका जन्म स्थान है निहालपुर उत्तर प्रदेश में हुआ था। सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म निहालपुर के उत्तर प्रदेश में हुआ था। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं फ्रेंड, आठवां नंबर क्वेश्चन है उषा। उषा का लेखक हो जाएगा शमशेर बहादुर सिंह। उषा का लेखक शमशेर बहादुर सिंह। शमशेर बहादुर सिंह का जन्म 1911 में हुआ था। कब हुआ था? 1911 में उत्तराखंड के, देख सकते हैं देहरादून, उत्तराखंड के देहरादून में हुआ था। कहाँ हुआ था? देहरादून उत्तराखंड में हुआ था शमशेर बहादुर सिंह जी का जन्म। उसके बाद नौवां में है जन जन एक चेहरा। जन जन का एक चेहरा जिसका लेखक है मुक्ति बोध। मुक्ति बोध जी हैं, गजानंद माधव मुक्ति बोध। और इनका जन्म 1917 ईस्वी में हुआ था। गजानंद माधव मुक्ति बोध का जन्म 1917 में हुआ था, ग्वालियर के मध्य प्रदेश में। कहाँ हुआ था? ग्वालियर के मध्य प्रदेश में हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है अधिनायक।
अधिनायक, अधिनायक का लेखक है रघुवीर सहाय। अधिनायक का लेखक कौन हो जाएगा? रघुवीर सहाय। रघुवीर सहाय का जन्म उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। रघुवीर सहाय का जन्म उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था लखनऊ, उत्तर प्रदेश में। कहाँ हुआ था? लखनऊ के उत्तर प्रदेश में हुआ था। उसके बाद प्यारे नन्हे बेटे, प्यारे नन्हे बेटे जिनका लेखक हैं विनोद कुमार शुक्ल। कौन है? विनोद कुमार शुक्ल। विनोद कुमार का शुक्ल का जन्म उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ था और इनका जन्म राजनांदगांव, देख सकते हैं राजनांदगांव छत्तीसगढ़ में हुआ था। कहाँ हुआ था फ्रेंड? राजनांदगांव छत्तीसगढ़ में हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन, हार जीत। हार जीत के लेखक हैं अशोक वाजपेयी। अशोक वाजपेयी का जन्म 1941 में हुआ था और इनका जन्म स्थान दुर्ग के छत्तीसगढ़ में हुआ था। कहाँ? दुर्ग के छत्तीसगढ़ में हुआ था। देख सकते हैं गांव का घर, गांव के घर के लेखक हो जाएगा ज्ञानोतेंद्रपति। गांव के घर का लेखक ज्ञानोतेंद्रपति और इनका जन्म हुआ था, ज्ञानोतेंद्रपति का जन्म 1950 में हुआ था। देख सकते हैं 1950 में हुआ था। कहाँ? पार्थरगामा, देख सकते हैं पार पत्थरगामा झारखंड में हुआ था। ज्ञानोतेंद्रपति का जो जन्म हुआ था पत्थरगामा झारखंड में हुआ था। तो चलिए फ्रेंड देख सकते हैं लेखक और उसकी रचना लेकर आए थे, तो कैसा लगा? आई होप आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड। चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि देख सकते हैं फ्रेंड पल पल की अपडेट यहाँ से आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।